ओके स्टूडेंट्स, हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि class 10 Physics के Important Numericals कौन से हैं। Class 10 Physics की कंप्लीट बुक का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ यूट्यूब पे। नेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि आप numericals भी अपलोड करेंगे, कौन कौन से numericals इंपॉर्टेंट हैं। तो यूनिट नंबर 1 जो हमारा है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन है, लेकिन अगर हम सीक्वेंस वाइज देखें तो वो 10 बनता है। तो आप सबसे पहले इसके numerical पे आ जाएं। ओके, तो numerical नंबर 1 जो है, ये numerical नंबर 1 आप बच्चों ने लाजमी करने हैं। ये numerical नंबर 1, numerical नंबर 2, पेंडुलम से रिलेटेड numerical नंबर 3, 4, 5, ये 5 numerical आपने लाजमी करने हैं। उसके बाद numerical नंबर आपने जो करना है 7 और सेवन करना है और 9 करना है। ठीक हो गया, 7 और 9। अ, हो सकता है जो मेरे पास प्रिंटेड बुक हो उसमें कुछ मिस प्रिंट हो, लेकिन आप लोगों ने अपनी बुक के अकॉर्डिंग जो आपके पास टेक्स्ट बुक है उसमें numerical नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 7 एंड 10, राइट। इसके अलावा मैं अभी मेंशन कर दूं कि इसमें एक एग्जांपल है जो कि काफ़ी बार आती है बोर्ड में, वो है आपके पास जो स्टार्टिंग के पेजेस पे ये वाली 10.1। ठीक हो गया। तो बच्चों आप लोगों ने एग्जाम्पल भी करनी है, लेकिन अक्सर कुछ साल से एक क्वेश्चन आ रहा है बोर्ड में numericals में कि फार्मूला ये दिया होता है, इस फार्मूले को यूज़ करके सॉल्व करना होता है। इस किताब के तमाम numericals में यूज़ हो रहा है पेंडुलम का फार्मूला, ठीक है, सिंपल पेंडुलम का, जो कि ये है। लेकिन बोर्ड वाले आजकल आप लोगों को दे रहे हैं numerical जिसमें यूज़ होगा मास स्प्रिंग सिस्टम का फार्मूला। तो बच्चे उसमें बहुत सारे छोड़ कर आ जाते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप लोगों ने एक बस फार्मूला याद रख कर जाना है। जैसे आप लोग सिंपल पेंडुलम का फार्मूला याद रख के जाते हैं, उसी तरह आप लोगों ने जस्ट मास स्प्रिंग सिस्टम के लिए जो सिंपल पेंडुलम टाइम पीरियड है वो ये है एम बाई के। तो उसमें आपको मास दिया होगा और के की वैल्यू दी हुई होगी, जस्ट आपने प्लग इन करनी है तो टाइम पीरियड निकाल लेना है या फ्रीक्वेंसी जो भी दिया निकालना है। तो बाकी जो पेंडुलम में है उसमें लेंथ दी होती है और ग्रेविटी तो आपको पता ही होती है। तो ये ज़रा आप लोगों ने डिफरेंस रखना है बोर्ड के में कि अगर आपके पास पेपर में मास स्प्रिंग सिस्टम पूछा जा रहा है या सिंपल पेंडुलम पूछा जा रहा है। ठीक है, अगर आपके पास सिंपल पेंडुलम आ जाए तो आपने 2 पाई अंडर रूट एल ओवर जी लगाना है और मास स्प्रिंग सिस्टम आ जाए तो एम बाई के लगाना है। Next chapter is sound.
अच्छा, साउंड के चैप्टर को देखते हैं हम लोग। साउंड के चैप्टर में जो numerical नंबर 1 है वो इंटेंसिटी ऑफ साउंड से रिलेटेड है, numerical 1 2 दोनों तकरीबन जी। ये तो numerical नंबर 1 भी करना है आपने, numerical नंबर 2 भी करना है। इसमें दो चीज़ें निकालनी है, इसमें एक अनारकली बाज़ार वाला numerical बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपने numerical नंबर 4, उसके बाद आपने numerical नंबर 6 और लास्ट numerical नंबर 9। इसमें numerical नंबर 9 मिसप्रिंट हुआ हुआ नहीं है, वो आपने numerical नंबर 9 लाजमी करना है। तो आपने numerical नंबर 1 2 4 6 और numerical नंबर 9, ठीक हो गया। नाइन्थ numerical इसमें लिखा हुआ नहीं है, वो आपने करना है, ठीक हो गया, आपकी किताब में मेंशन होगा। इसके बाद यूनिट नंबर 12 ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, इसको देखते हैं। ओके, तो इसके numerical थोड़ी तादाद में ज़्यादा है और इम्पोर्टेंट भी है। इसमें numerical नंबर आपने 3, 8, 9, 10 और 11, 12, राइट। तो 8, 9, 10, 11, 12 और स्टार्टिंग से 3 numerical करना है, थर्ड numerical करना है, ठीक हो गया। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स नेक्स्ट चैप्टर जो है, इसके जो numerical है इसमें कूलम्स लॉ से रिलेटेड है। I hope के चैप्टर्स आप लोग पढ़ चुके होंगे तो, अ, इतनी परेशानी नहीं होगी इनमें। ओके, ये रहे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, then ये numerical, first numerical, third numerical, fourth, fifth, 8, 9, 10। ये जो capacitor in series, capacitor in parallel है, या लाजमी करना है आप लोगों ने। सो फर्स्ट, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, 8, 9, 10। इसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर 14, इसके numerical में आपने numerical नंबर 1, numerical नंबर, uh, 3, 4, numerical नंबर 1, 3, 4, 5, 6, 7, ये 7 भी इंपॉर्टेंट है, इसका 8 भी इंपॉर्टेंट है, मतलब आपने 2 को छोड़ के बाकी सारे स्टार्टिंग से करने हैं। देन ये कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वाला जो है ये करना है, बाकी लीव कर देने हैं, मतलब 2-3 ही छोड़े हैं, बाकी सारे करने हैं इसमें। ये कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वाला इंपॉर्टेंट है, इसमें ज़रूरी नहीं कि पूरा आ जाए, इसमें कम भी हो सकता है। यूनिट 15 इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इसमें एक ही टॉपिक से रिलेटेड सारे, अ, numerical हैं, वो है आपके पास, अ, ट्रांसफार्मर। तो आपने नंबर 5, 3 और 4 करना है, तो 3, 4, 5 इंपॉर्टेंट है इसमें। अ, फार्मूले 3 यूज़ हो रहे हैं, 2 यूज़ हो रहे हैं, अ, ट्रांसफार्मर का, ठीक है। अ, V P over V, uh, S is equal to N S over N P, एक ये यूज़ हो रहा है, और एक V S is equal to I P, V P is equal to I S. तो ये दो फार्मूला यूज़ हो रहे हैं, अगर इनमें से कोई भी आए तो आप लोग अटैम्प्ट कर सकते हैं, सारे इन्हीं फार्मूलों से हो रहे हैं। इसके बाद बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के numerical नहीं है, ठीक है ना, 17 चैप्टर के हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के। इसके बाद आप जस्ट मूव करेंगे लास्ट चैप्टर जो कि, अ, एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स है, इसके numerical हैं, और लकीली इसके numerical तमाम हाफ लाइफ से हो रहे हैं। तो इसमें numerical नंबर 3, 4, 5, numerical नंबर 3, 4, 5 और लास्ट numerical इंपॉर्टेंट है। लास्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो लास्ट है, इसकी वजह यह है कि इसमें जो कार्बन 14 है इसकी हाफ लाइफ नहीं दी हुई, तो इसकी हाफ लाइफ आपने याद करके जानी है 5730 ईयर्स। ये कैसे पता लगेगी, ये आपको ये ऊपर दी हुई है numerical नंबर, अ, 3 में, तो आपने ये वैल्यू याद करके जानी है, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर नाइन्थ numerical आ जाता है तो आपके पास ये वैल्यू याद होनी चाहिए। है ईजी लेकिन याद करके जानी है। तो आप लोगों ने, अ, 1 भी कर लें, 1 3 4 5, अ, और लास्ट। तो ये numerical है 10th physics के इंपॉर्टेंट।